नमस्कार, इन खबर में आप सभी का स्वागत है। जिन लोगों ने अभी तक इनकम टैक्स रिटर्न यानी कि आईटीआर फाइल नहीं किया है, उनके लिए राहत की खबर है। सरकार ने कॉरपोरेट्स के लिए आयकर रिटर्न दाखिल करने की सीमा को बढ़ा दिया है। अब असेसमेंट ईयर 2021-22 के लिए आईटीआर फाइल करने की नई डेडलाइन 15 मार्च है। यानी कि इसका मतलब है अब कॉरपोरेट टैक्स पेयर्स को 15 मार्च तक अपना आयकर रिटर्न दाखिल करने की छूट होगी। आईटीआर फाइलिंग की समय सीमा बढ़ाने के अलावा सीबीडीटी ने ऑडिट रिपोर्ट और ट्रांसफर प्राइसिंग ऑडिट प्रस्तुत करने के लिए तारीख को भी 15 फरवरी 2022 तक बढ़ा दिया है। यह तीसरा मौका है जब कंपनियों के लिए 2020-21 को लेकर आयकर रिटर्न जमा करने की समय सीमा बढ़ाई गई है। कंपनियों के लिए आयकर रिटर्न जमा करने की अंतिम तारीख 31 अक्टूबर थी। वहीं ट्रांसफर प्राइसिंग सौदों के लिए रिपोर्ट जमा करने की तारीख 30 नवंबर थी। ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए इन खबर के साथ।
इन खबर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।